Hello everyone, welcome to my YouTube channel SS Creation. So आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंग्लिश NCERT Class-4th के इंग्लिश के बुक का लेसन हेलन केलर। सो आइए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। इस लेसन में हम Helen Keller की स्टोरी पढ़ेंगे। Okay, it was the summer of 1880। गर्मी का मौसम बहुत गर्म था और वह सन 1880 था। A healthy baby girl was born in a small town in Alabama. सुदूर दक्षिण की ओर छोटे से कस्बे अलबामा में एक स्वस्थ लड़की ने जन्म लिया। Her parents loved her dearly and named her Helen Keller. उसके माता-पिता उसे बहुत प्रेम करते थे और उन्होंने उसका नाम हेलन केलर रखा। बट वन डे, लेकिन एक दिन, the baby become ill. Baby बच्ची बीमार पड़ जाती है। एक दिन लड़की बीमार पड़ गई। Okay, and day after day her fever stayed high. और दिन प्रतिदिन बुखार बढ़ता चला गया। Everyone in the family tried to help her to get back better. परिवार के सभी सदस्यों ने उसके स्वस्थ होने के लिए बहुत सहायता की। बट लेकिन all they could say was there is nothing more we can do. लेकिन सभी यही कहते कि हम कुछ नहीं कर सकते। The baby may not lived. बच्ची जिंदा नहीं रहेगी। शायद सब यही कहते कि हम अब कुछ नहीं कर सकते, है ना। सब मदद करने की कोशिश करते थे, अब कहते थे अब कुछ नहीं हो सकता और शायद बच्ची अब जिंदा नहीं रहेगी। हेलन लिव्ड, लेकिन हेलन जिंदा रही। But she was not the same after her illness. लेकिन अपनी बीमारी के बाद वो वैसी नहीं रही। समथिंग is very wrong. उसकी, उसके साथ कुछ गलत था। हर मदर सेड, उसकी माँ ने कहा कुछ बहुत गलत है। At least they found, found out what was wrong. और अंत में, आखिर में उन्हें पता चला कि क्या गलत था। The child could not see or hear. बच्ची देख और सुन नहीं सकती थी। Okay, the baby grew into a little girl. और बच्ची बड़ी हो गई, एक गर्ल में कन्वर्ट हो गई। Her parents felt sorry for her. उसके माता-पिता उसके लिए बहुत दुखी थे।
Helen often cried and held on on to her mother, give the poor child what she want. Okay, so फिर क्या होता है, Helen often cried and held on to her mother. Helen ज़्यादातर चिल्लाती थी और अपनी माँ को पकड़े रहती थी। Give the poor child what she want. उसके पिता कहते थे दुखी बच्ची को जो कुछ चाहिए दे दो। ठीक है, हर पेरेंट्स वुड से, उसके पिता कहते थे। Third, Helen could not hear और सी। हालाँकि हेलन सुन और देख नहीं सकती थी। She was a bright little girl, लेकिन फिर भी वह एक तेज दिमाग वाली छोटी लड़की थी। Some people thought Helen could not learn anything. कुछ व्यक्ति सोचते थे कि हेलन कुछ सीख नहीं सकती। But Helen but Helen is very smart, लेकिन उसकी माँ इस बात से सहमत नहीं थी। Okay, sorry, Helen could not learn anything. Her mother did not agree, लेकिन उसकी माँ जो थी इस बात से सहमत नहीं थी। हेलन इज़ वेरी स्मार्ट, है ना, हेलन बहुत चतुर है। She said and added the problem is how can we reach. She said and added, उसने कहा समस्या यह है, द प्रॉब्लम इज, ओके, मैं समस्या यह है, how can we reach her, कि हम उस तक पहुँचे कैसे। She is looked up inside herself, वह अपने आप में बंद है, है ना। Helen began to grew grow wild, जैसे जैसे हेलन बड़ी हुई, she would not let any comb her hair, वह वह उद्यमी बनी रहती थी। देखो, she Helen to Helen began to grow wild, she would not be any comb anyone combed her hair. Okay, तो जैसे जैसे हेलन बड़ी हुई वह ऐसे ही रहती थी, ठीक है, उद्यमी रहती थी, बनी चली गई। ओके, वह किसी को अपने बाल नहीं बनाने देती थी। Her clothes were always dirty, उसके कपड़े हमेशा गंदे रहते थे। शी वॉज ऑफन एंग्री, वह किसी को अपने आप को तो छूने नहीं देती थी, उसके कपड़े गंदे रहते थे, वो अपने आप अपने बाल नहीं बनाने देती थी, ठीक है। शी वॉज ऑफन एंग्री, और वो हमेशा गुस्से में रहती थी, ठीक है। Something she even lay on the floor and kicked her feet.
होता क्या उसके बाद वो कभी-कभी वो ज़मीन पर लेट जाती और अपने पैर पटकती रहती थी, है ना। लेट कर गुस्से से क्या करती, अपने पैर पटकती। Her parents thought that they should find a teacher for her. उसके माता-पिता ने सोचा कि उसके लिए एक टीचर का प्रबंध करना चाहिए, अध्यापिका का प्रबंध करना चाहिए। Miss Sullivan, a young teacher, agreed to help Helen to learn to see the world. एक यंग मिस अवा जवान टीचर मिस सुलेमान ने अपन उसकी टीचर बनकर हेलन की मदद करना स्वीकार कर लिया। Okay, Miss Sullivan gave Helen a doll, D O L L spell doll. Miss Sullivan ने हेलन को एक गुड़िया दी। गुड़िया वह बोली। She spelled the word with her finger into Helen hand. Helen की हथेली पर उसने, मतलब हेलन की जो हथेली है उस पर क्या करती है, वो अपनी उंगलियों द्वारा लिखती है, ठीक है। उसने गुड़िया का शब्द लिखा, स्पेल किया, ठीक है। She made the letter with special hand sign. उसने सभी अक्षर हाथों की विशेष भाषा द्वारा बनाए। Helen copied her teacher and spelled doll too. Helen ने अपनी टीचर का अनुसरण करते हुए, कॉपी करते हुए गुड़िया कहना सीख लिया। Okay, but she did not understand what she was doing. लेकिन वह नहीं जान पाई कि वह क्या करना चाह कर रही है। Okay, Helen liked Miss Sullivan. Helen Miss Sullivan को पसंद करती थी। She was strict but kind. वह सख्त थी, स्ट्रिक्ट थी, बट लेकिन परंतु दयालु भी थी। She spelled a lot of word for Helen. वह उस वह क्या करती हैं कि दिन रात हेलन की हथेली पर बहुत से शब्दों का शब्द मतलब वर्ड का स्पेलिंग तब तक किया जब तक हेलन उससे समझ ना गई, ठीक है। देखो, on her hand day and night to make Helen understand, she spelled a lot of words. उस हेलन ने क्या किया, सॉरी मिस सुलेमान ने क्या किया, हेलन के हैंड में बहुत सारे वर्ड्स के स्पेलिंग्स लिखे on her on her hand, किसके, हेलन के हैंड में। ओके, डे एंड नाइट, रात दिन, टू मेक हेलन अंडरस्टैंड, तब तक लिखा जब तक हेलन समझ नहीं गई। वन डे, एक दिन, her teacher made Helen put her hand into running water. एक दिन क्या होता है, हेलन की टीचर ने उसके हाथ को बहते पानी में डाला, ठीक है। Then फिर तब she spelled water, फिर उसके बाद क्या करती हैं वो पानी शब्द का स्पेलिंग लिखती हैं, विन्यास करती हैं, ठीक है। Suddenly Helen understand that water means something went running over her hand, ठीक है। फिर क्या होता है कि हेलन समझ गई कि पानी का मतलब कुछ गीला पदार्थ है, ठीक है, जो उसके हाथ पर से बह रहा था। Okay, she understood that word were the most important thing in the world. वह यह समझ आ, उसे यह समझ आ गया था कि शब्द दुनिया की सबसे बहुमूल्य वस्तु है, इम्पॉर्टेंट थिंग है, है ना। Word would tell her everything she wanted to know. Word would tell her everything. Word शब्द उसे सब कुछ बता देंगे। Okay, she wanted everything she wants to know, जो वह जानना चाहती थी। ओके, सो I hope आपको इस लेसन का एक्सप्लेनेशन समझ आया होगा। मैं एक और बार आपको इसको एक्सप्लेन कर देती हूँ। ओके, उससे पहले हम इसके न्यू वर्ड्स को जान लेते हैं। Okay, so new illness, illness means होता है रोग, बीमार। ओके, एग्रीड मतलब सहमत होना, बट ये एग्रीड है। ओके, मतलब इसका मतलब कि सहमत होना। इम्पॉर्टेंट, इम्पॉर्टेंट मीन्स होता है बहुत ज़रूरी या बहुमूल्य। ओके, सो एक बार और इस लेसन के एक्सप्लेनेशन को हम समझ लेते हैं। मैं शॉर्ट में आपको स्टोरी बता देती हूँ, ठीक है। गर्मी का मौसम, देखो गर्मी का टाइम था उस टाइम, और यह बात 1880 की है, ठीक है। और सुदूर दक्षिण की ओर छोटे से कस्बे, छोटे से गांव अलबामा में एक स्वस्थ मतलब हेल्दी गर्ल क्या करती है, बॉर्न करती है। हेल्दी गर्ल ने जन्म लिया, उसके माता पिता उसे बहुत प्यार करते थे, उसका नाम Helen Keller था, ठीक है। पर लेकिन एक दिन लड़की बीमार हो गई और दिन प्रतिदिन उसका क्या होता है, बुखार बढ़ता जाता है। परिवार के सभी लोग उसके स्वास्थ्य होने, स्वस्थ होने के लिए बहुत सारा हेल्प करते हैं, ठीक है, सहायता करते हैं। लेकिन सभी यह यही कहते थे हम कुछ नहीं कर सकते, शायद बच्ची ज़िंदा नहीं रहेगी। लेकिन हेलन क्या होता है कि ज़िंदा रहती है, बट अपनी बीमारी के कारण वो वैसी नहीं रहती, ठीक है, जैसे उसको होना चाहिए था, ठीक है। उसकी माँ ने कहा कुछ बहुत गलत है, ठीक है, कुछ गलत है, लेकिन बाद में पता चलता है कि गलत क्या होता है, ठीक है। गलत यह था कि अब वो देख और सुन नहीं सकती थी, ठीक है, बच्ची सिर्फ बोल सकती थी, देख और सुन नहीं सकती थी। बच्ची बड़ी हो गई, धीरे धीरे वो बढ़ती जाती है और उसके माता पिता उसके लिए दुखी हो जाते हैं। हेलन ज़्यादातर चिल्लाती थी और अपनी माँ को पकड़ लिया करती, ठीक ठीक है। उसके पिता तो उसके पापा कहते थे दुख, जो सैड है उसकी बेटी, ठीक है, दुखी है, उसको वो जो चाहिए वो सब दे दो। लेकिन हेलन सुन और देख नहीं सकती थी, इसीलिए वह एक तेज़ दिमाग, देखो।
सुन भी नहीं सकती थी, देख देख भी नहीं सकती थी, लेकिन फिर भी वो हेलन जो है वो बहुत तेज़ दिमाग की थी, ठीक है। कुछ व्यक्ति सोचते थे कि हेलन कुछ सीख नहीं सकती, लेकिन उसकी माँ इस बात से सहमत नहीं थी, है ना। हेलन बहुत चतुर थी क्योंकि, ठीक, और बस समस्या यह था कि वो ये नहीं जान पा रहे थे कि उस तक, हेलन तक लोग पहुँचे कैसे, है ना, उसको समझाएँ कैसे, उसकी बातों को जाने कैसे। तो उन्होंने क्या किया, हेल जैसे जैसे हेलन बड़ी, देखो हेलन बड़ी होती गई, वह उद्यमी बनती रही, बनती चली गई, ठीक है। वह ऐसे ही रहती थी, अपने बालों को कंघी नहीं करने दिया करती थी, कपड़े गंदे पहना करती थी, वह हमेशा गुस्से में रहती थी, ठीक है। कभी कभी तो वह ज़मीन पर लेटकर अपने पैरों को खूब तेज़ तेज़ पटका करती थी, ठीक है। उसके माता पिता सोचने लगे कि उसके लिए एक टीचर का प्रबंध करना चाहिए, ठीक है। तो एक जो यंग टीचर थी सुलिवान, ठीक है, उन्होंने उसे पढ़ाने के लिए स्वीकार कर लिया कि हाँ मैं पढ़ाऊँगी। और फिर जब वो उसके पास गई, हेलन के पास, तो एक गुड़िया लेके गई और उन्होंने उसकी हथेली पर स्पेलिंग लिखा गुडी, D double O L, okay, D O double L sorry, doll. और फिर का तो हेलन ने डॉल कहा, ओके। फिर क्या होता है, हेलन ने अपनी टीचर को जैसे जैसे वो बताती थी वैसे वैसे वह अनुसरण कर, करने लगी, है ना, ठीक है। और फिर क्या होता है, हेलन सुलेमान को बहुत पसंद करने लगी थी। देखो सुलेमान जो टीचर हैं वो या हालांकि थोड़ी सख्त थी, ठीक है, स्ट्रिक्ट थी, बट दयालु दयालु भी बहुत थी। वो दिन रात करके हेलन की हथेली पे स्पेलिंग्स लिखा करती थी जब तक हेलन समझ नहीं गई। एक दिन हेलन की टीचर ने उसके हाथ को बहते हुए पानी में डाल दिया, ठीक है, और वो बहते हुए पानी में डाल के उन्होंने उसके हथेली पे स्पेलिंग लिखा वाटर, पानी, ठीक। तो इसे हेलन समझ गई कि ये जो गीला गीला सा होता है वो क्या है, पानी है, ठीक है। और तो इस इससे क्या होता है कि अब हेलन समझ चुकी थी कि दुनिया में सबसे ज़्यादा ज़रूरी, सबसे इम्पॉर्टेंट जो है वो वर्ड्स होते हैं, शब्द होते हैं, ठीक है। इसकी मदद से वो वो सब जान सकती है जो वो जानना चाहती है। सो यहाँ पे मेरा एक्सप्लेनेशन कंप्लीट हुआ। अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए। नीचे रेड आपको दिख रहा होगा, ठीक है, घंटी के जैसा आप उसको टच कर दीजिए, सब्सक्राइब हो जाएगा, ओके। और अगर आपको हमारे इस वीडियो का क्वेश्चन आंसर चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। So thank you for watching this video.